इन्होंने लंबा समय लंबा काम कांग्रेस में पूरा जीवन दिया लेकिन सब कुछ भूल करके सब कुछ छोड़ करके भारती जंता पार्टी में आये क्यों क्योंकि मोधी जी को प्रधान मंत्री बनाना चाहते हैं और जो चाहते थे कि उसमें छिनवाड़े का भी एकदान होना चाहिए अब यह सब कुछ छोड़के आये उससे हमें कुछ पक्का था क्या है लेकिन छोड़कर करके आये भारती जंता पार्टी परिवार में यह नहीं आये और बड़ी संक्या में कारकरता भी आये बूत इस त परिवार की सदस्तां लिए वार्वा उत्य हंतार की जिम्मेदाव के सदस है Haus इनके मान सम्मान की भी जिम्मदारी हैंमारी है लेकिन अब भाईया में में सरकार बन गई कि अभी कुछ लोग आने चाहते हैं मिद्ट एफ पिजब नहां लोगों की जरुवत नहीं बिल्कुल से नहीं कि यह बिज़ां सबस्चुनाओ के समय क्यों नहीं लोग सबस्चुनाओ के समय कि लेकिन अब अब जब हम जीत गया है उनको दिखराएंगे भई आप सब काम खतम ताब चुनाओं के बाद आना चाहरा है छिट्टी में लोगों से लिखवाया जा रहा है मेरा विरोज है ऐसे लोगों के लिए जो सिर्फ सत्ता के गाणा आप अमारे पीच में आना चाहरा है इसलिए पहले ही मैंने कहा है अब चलेगी जो किसकी चलेगी तो बहुत जादा कुछ बोलना नहीं है इतना ही है बस यह है कि आप लोग का साथ आप लोग का मार्दशन बना रहे और जो लोगने इतियास रचा है इस इतियास को हर बार दोराना है अब आगे लोग सबा चुनाओं जीते उसके बाद एक चुनोती पूंट चुनाओं अमरवाड़ा का जीते की नहीं जीते वह तो परामपरी ग्रूप से कांगरेश की सीट थी लेकिन पूरे कार करता हूं नहीं पूरे जिले के कार करता लगे नाना भाव भी गय थे राहूल भी गया सब्सक्राइब करता लगे और हमने अमरवाड़ा चुनाओं जीते रहा हूं आगे जितने भी चुनाओंगे वह हम जीतेंगे कोई दूसा जीतने वाला नहीं है चुकि यह जीत की शुरुआत हो चुकी है और यह आप रुखने वाली नहीं है मैं आज इस अफसर पर समस्क देवतुल कारगताओं का एक बार फिर से बहुत